अब आइए बच्चों, हम लोग बात करते हैं खिलजी वंश की। अगर खिलजी वंश की आप लोग बात करेंगे तो खिलजी वंश मेरा स्टार्ट हुआ 1290 से 1320 तक। खिलजी वंश की स्थापना दिल्ली सल्तनत पर तुर्क अमीर वर्गों की सत्ता का एकाधिकार हो गया और जातीय तानाशाही समाप्त हो गई। वंश के संस्थापक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी थे। सुल्तान बने गए जलालुद्दीन फिरोज खिलजी बुरा बुलंदशहर के गवर्नर थे। अपनी राजधानी को किलाखरी बनाई और खिलजी वंश के सुल्तान भी तुर्क थे। सुल्तान कैकुबाद उन्हें शाइस्ता खान की उपाधि दी और मुबालिक के पद से हटा दिए। कैकुबाद द्वारा बनाई गई अपूर्ण किलखेरी के महल में इनका राज्याभिषेक कराया गया। इसके बाद इन्होंने बहुत अच्छी चीज बोली। इन्होंने ये बोला, जलाउद्दीन गैर तुर्कों और गैर तुर्क भारतीय में सम्मिलित करने के भारत में मुस्लिम राज्य को विस्तृत आधार प्रदान करने का प्रयत्न किया। भारत का कोई भी राज्य सही अर्थ में इस्लामी नहीं हो सकता। मुसलमानों को दक्षिण भारत में प्रथम आक्रमण जलाउद्दीन के समय देवगिरी के शासक रामचंद्र देव पर हुआ। विद्रोहियों के प्रति जलाउद्दीन ने कहा, मैं एक वृद्ध मुसलमान हूँ, मुसलमानों का रक्त बहाने की मेरी आदत नहीं। जलाउद्दीन के काल में लगभग 2000 मंगोल इस्लाम धर्म में स्वीकार किए गए और नए मुसलमान के नाम से दिल्ली में रहने लगे। 19 जुलाई 1926 को जलाउद्दीन ने देवगिरी पर आक्रमण करने के पश्चात अपने भतीजे अलाउद्दीन से मिलने और बधाई देने कड़ा गए, जहां पर इनकी हत्या कर कर नावा अलाउद्दीन खिलजी सुल्तान बन गए। अलाउद्दीन खिलजी ने अपने चाचा को बुलाया और उनको मार दिया। सुल्तान बनने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने सर्वप्रथम पूर्व सुल्तान के पुत्र अरकेली खान सहित उनके परिवार को मार दिया। तदनुसार बलबन और जालसी अमीरों के जड़े मूल से समाप्त कर दिया। अलाउद्दीन ने राजा के साथ सल्तनत में साम्राज्यवादी का सूत्रपात हुआ। अलाउद्दीन स्वयं ही कड़ा मनिकापुर के में ही सुल्तान घोषित कर दिया था, किंतु अपना राज्याभिषेक दिल्ली में बलबन के लाल महल में करवाया। अलाउद्दीन संभवतः पहला शासक था जिसने हिंदू राजाओं को उनकी पूर्व स्थिति में रहने दिया और केवल कर वसूल किया। 1313 में चित्तौड़गढ़ विजय के बाद अलाउद्दीन नवीन विजय थी। उसके पश्चात किसी भी सुल्तान को नहीं जीता। उसने चित्तौड़गढ़ का नाम अपने पुत्र खिजरान के नाम पे खिजराबाद किया। इस अभियान को अमीर खुसरो ने भी पार्ट लिया था। जोधपुर जोधपुर के संस्कृत शिलालेख में कहा गया है कि अलाउद्दीन ने देवतुल्य शौर्य से पृथ्वी अत्याचारों से मुक्त हो गई। इसके बाद देवगिरी के शासन में रायचंद्र और रायसेन की पदवी और चंद्रमा को देकर सम्मानित किया। उन्हें एक लाख सोने के टंके दिए और नवसारी ज़िले में उनको राज्य को शामिल कर दिया। रामचंद्र ने अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण से बाध्य होकर प्रतिवर्ष एलाचुर की आय भेजने का वायदा किया। अलाउद्दीन की प्रथम सैन्य अभियान बारह सौ अट्ठानवे गुजरात के विरुद्ध हुआ। यहाँ के शासक बघेल राजपूत कर्ण थे। इस अभियान में कैम्बे ने मलिक काफूर को पकड़ा और मलिक काफूर को मलिक नायब की उपाधि दी गई। मलिक काफूर को हज़ार दिनारी बोला जाता है क्योंकि एक हज़ार दिनार में इसे खरीदा गया था। ठीक, उसके बाद अगला यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, मुसलमानों द्वारा दक्षिणी की पहली विजय अलाउद्दीन खिलजी के नेतृत्व में खिलजी द्वारा हुई। अलाउद्दीन खिलजी के समय दक्षिण में सबसे पहला आक्रमण तेलंगाना पे किया गया। तेलंगाना का शासक प्रताप रुद्र द्वितीय एक सोने की मूर्ति बनाकर उसको गले में जंजीर डालकर आत्मसमर्पण हेतु काफिर के पास भेजा।
इस अवसर पर प्रताप रुद्र ने मलिक काफूर को संसार का प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा दिया। पांड्य राजाओं ने अलाउद्दीन से कभी आधिपत्य स्वीकार नहीं किया, न ही कोई कर दिया। धन की दृष्टि से पांड्य राज्य पर किया गया आक्रमण काफूर का सबसे सफल आक्रमण था। होयसाला नरेश बल्लाल देव ने अलाउद्दीन को एक विशेष खिलावट, एक मुकुट और छत्र दिया और दस लाख टंके की थैली भेंट स्वरूप दी। राज्यों के आक्रमण में अलाउद्दीन खिलजी का उद्देश्य धन और विजय लालसा दोनों थी। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में मंगोलों का सर्वाधिक आक्रमण हुआ और उनसे निपटने के लिए इसने रक्त तलवार की नीति अपनाई। मंगोल आक्रमण से सुरक्षा के लिए उसने 1304 में सीरी को अपनी राजधानी बनाया तथा इसकी किलेबंदी की। अलाउद्दीन खिलजी ने सिकंदर द्वितीय की उपाधि धारण की, अपने सिक्कों पर अंकित कराया। उसकी प्रथम योजना एक नवीन धर्म की स्थापना करनी थी, दूसरे सिकंदर के समान अपनी विजय पताका दूर दूर फैलाई। राज्यों के विद्रोह के दमन के लिए उसने चार अध्यादेश जारी किए। अमीर वर्ग भूमि जब्त करके उसे खालसा कृषि योग्य बनाकर राजस्व में वृद्धि, गुप्तचर प्रणाली का गठन, दिल्ली में मद निषेध, अमीरों का मेल परस्पर में होना और उनके समारोह पर रोक। अलाउद्दीन खिलजी के समय राजस्व के सिद्धांतों को निर्मित किया और राजस्व के सिद्धांतों को मुख्यतः तीन बातों पर था: शासक की निरंकुशता, धर्म व राजनीति के पृथकीकरण और साम्राज्यवाद। उसके शासनकाल में ना तो इस्लाम धर्म के सिद्धांतों का सहारा लेने उन्होंने सलाह की। वो खलीफा के नाम का सहारा लेता था, निरंकुश शासन पर विश्वास करता। अलाउद्दीन ने बलबन की जाति उच्चवादिता की नीति का त्याग किया और योग्यता के आधार पर पदों को दिया। उसने खलीफा की सत्ता को मान्यता दी, लेकिन प्रशासन में उनका हस्तक्षेप को स्वीकार नहीं किया। यामीन उल खिलाफत नासरी अमीर उल मुमीन खलीफा का नायब की उपाधि ग्रहण की। खजाइल फतू में अमीर खुसरो ने अलाउद्दीन को विश्व का सुल्तान, पृथ्वी के शासकों का सुल्तान, युग का विजेता, जनता का चरवाहा उपाधियों से विभूषित किया। खालसा अथवा रक्षित प्रदेशों को शासन में केंद्र द्वारा किया जाता था। अमीर और साना इसके शासन संभालते थे और दिल्ली के आसपास प्रदेशों में इस पद्धति के अंतर्गत आते थे। अलाउद्दीन ने राजधानी के आर्थिक मामलों की देखरेख में दीवाने रियासत नामक एक नवीन विभाग की स्थापना की। दीवाने रियासत व्यापारी वर्ग पर नियंत्रण रखता था। मुहस्तिब जनसाधारण के आचार का रक्षक और देखभाल करने वाला था। वह बाजारों पर भी नियंत्रण स्थापित करता था और उस पर नियंत्रण रखता था। अलाउद्दीन खिलजी ने गुप्त पद्धति को पूर्णतः संगठित किया। इसके अधिकारी थे वारिद मुमालिक। नवीन पद का सृजन, दीवाने मुफ्ती, लगान वसूले, दीवाने रियासत, वाणिज्य विभाग, सहाना बाजार का दरोगा, मुस्लिम जन साधारण के आचरण का रक्षक और देखभाल करने। अलाउद्दीन ने सेना का केंद्रीकरण किया और सीधी भर्ती प्रारंभ की। केंद्रीय कोषागार से सैनिकों का नगद वेतन आरंभ किया और ऐसा करने वाला पहला सुल्तान था। आ, सेना की इकाइयों का विभाजन हजार सौ दस पर आधारित था, जो खानों, मालिकों, अमीरों, सिपल सराय इत्यादि के अंतर्गत थे। दस हजार की सेना को तुमन कहा जाता था। एक विशाल सेना के रखरखाव को देखते हुए अलाउद्दीन खिलजी ने आर्थिक सुधार किया। अलाउद्दीन खिलजी बाजार नियंत्रण के लिए बाजार में विस्तृत जानकारी बर्नी के तारीख फिरोज शाही में मिलती है। बर्नी ने अलाउद्दीन के बाजार नियंत्रण का उद्देश्य राजकोष पर अतिरिक्त बोझ डाले बिना सैनिकों की आवश्यकता को पूरा करना बताया। उसने राजस्व लगान व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य एक शक्तिशाली निरंकुश राज्य की स्थापना करना था। अलाउद्दीन की बाजार व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य जो था सैनिकों की वेतन में कमी ना होकर वस्तुओं के मूल्यों को बढ़ाना था। अलाउद्दीन के समय पर कीमती, कीमतों में सस्तेपन या कम कीमतों पर सामान मिलने के कारण बाज़ार में निश्चित कीमतों में स्थिरता उसके राज्य में सर्वाधिक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। अलाउद्दीन के मूल्यों का निर्धारण मनमाने ढंग से उनका उत्पादन लागत के अनुसार किया। अलाउद्दीन ने मुल्तानी व्यापारियों को सरकारी ऋण उपलब्ध कराया ताकि मूल्य, कम मूल्यों पर कपड़े खरीदें और बाज़ार में निर्धारित मूल्यों पर बेच सकें। मूल्य नियंत्रण या सबसे कठिन अधिनियम जब्ती अर्थात सभी प्रकार के गल्ले का भाव निश्चित करने से संबंधित था। मूल्य में वृद्धि नहीं की जा सकती। अलाउद्दीन के तीन बाज़ार थे, मंडी जहाँ अनाज मिलता था, सराय अदल जहाँ वस्त्र, शक्कर आदि मिलती थी, सामान्य बाज़ार जहाँ दास, घोड़े और मवेशियों का व्यापार होता था। इन तीन बाजारों पर चार समान नियम लागू होते थे। किस्मों के अनुसार मूल्य का निश्चय, व्यापारियों और पूंजीपतियों का बहिष्कार, दलालों पर कठोर नियंत्रण, सुल्तानों द्वारा बार बार जाँच, सुल्तान द्वारा बार बार जाँच पड़ताल। सुल्तान ने राशनी व्यवस्था लागू की थी। मौसम के आशय में परिवर्तन का सामने का अलाउद्दीन राज्य के अन्न भंडार बनाए और इन गोदाम अनाज केवल आपातकालीन स्थिति में निकाला जाता। अलाउद्दीन ने मलिक कबूल को साद सादा या बाज़ार का अधीक्षक नियुक्त किया। सराय अदल निर्मित वस्तु और बाहर प्रदेशों, अधीनस्थ और विदेशों से आने वाले मालियों का बाज़ार था। विशेष रूप से सरकारी धन की सहायता से प्राप्त बाज़ार था। तुर्की सुल्तानों ने अलाउद्दीन पहला शासक जिसने वित्तीय और राजस्व सुधारों में गहरी रुचि थी। उसने सर्वप्रथम सुल्तान भूमि अधिता को वापस लिया। अमीर वर्ग कर्मचारी, विद्वानों और धर्मशास्त्रियों के पास राज्य की ओर से दी गई भेंट अनुदान पुरस्कार स्वरूप थे। गद्दी पर अपनी शक्ति को मज़बूत करते हुए अलाउद्दीन ने अमीरों का दमन किया। सुल्तान ने आदेश दिया, सारी भूमि, संपत्ति, ग्राम, अन्य भूमि जो लोगों को मिल्क, ईमान या वक्फ के रूप में है, अब वापस ले ली जाए और खालसा भूमि में परिवर्तित कर दी जाए। अलाउद्दीन ने सर्वप्रथम अनुदान भूमि, मिल्क, इनाम और वक्फ को छीनकर खालसा में बदला। अलाउद्दीन के समय विशाल प्रदेशों में खालसा भूमि में परिवर्तित कर दिए गए। खालसा भूमि क्षेत्रों के लगान राज्य द्वारा वसूल किया जाने लगा। अलाउद्दीन ने ना तो मुक्त मुफ्ता प्रथा समाप्त की, ना ही खूती प्रथा, केवल स्वामियों के विशेषाधिकार को समाप्त कर दिया। अलाउद्दीन ने राजस्व व्यवस्था से भ्रष्टाचार लूट को खत्म कर कर एक नए विभाग दीवाने मुक्त खराज की स्थापना की। जब तो भूमि की पैमाइश लागत के आधार पर की, विश्वा और पैमाइश का मानक बन गया। भूमि की पैमाइश कराकर सरकारी कर्मचारी द्वारा लगान वसूलने की व्यवस्था सर्वप्रथम अलाउद्दीन खिलजी ने प्रारंभ की। अलाउद्दीन भारत का पहला मुस्लिम शासक था जिसने भूमि की वास्तविकता आय पर राजस्व निर्धारित किया। अलाउद्दीन ने उपज का 50 प्रतिशत भूमि कर के रूप में निश्चित किया, जबकि बलबन और इल्तुतमिश ने भू राजस्व का उपज का एक बटे तीन दर से अधिक नहीं लिया। राजस्व नगद और अनाज दोनों रूप में वसूल किया जाता था। राजस्व के अतिरिक्त अलाउद्दीन ने आवास कर और चराई कर भी लगाया। जजिया गैर मुसलमानों से लिया जाने वाले कर था। ये स्त्री, बच्चों, विक्षिप्तों और अपंगों पर नहीं लगता था। जाकात केवल मुसलमानों से लिया जाने वाला धार्मिक कर था। संपत्ति का चालीसवां भाग था। खुस्म राज का पांचवा हिस्सा था। चार बटे पाँच हिस्सा सैनिकों में बांट दिया जाता था। अलाउद्दीन और मोहम्मद बिन तुगलक के नियम का उल्लंघन करते हुए खुस्म का चार बटे पाँच भाग राज्य के रूप में लिया। अलाउद्दीन ने अमीर खुसरो तथा अमीर हसन देहलवी का संरक्षण प्रदान किया। उसके द्वारा बनाया गया अलाई दरवाज़ा प्रारंभिक तुर्कों की कला का एक श्रेष्ठ नमूना माना जाता है।
इसके बाद बेटा जो हमारा है यहाँ पे खिलजी खत्म होगा और उसके बाद आएगा क्या, अलाउद्दीन खिलजी खत्म होके क्या आ जाएगा, गयासुद्दीन तुगलक, तुगलक डायनेस्टी। पहला सुल्तान जिसने खलीफा का प्रतिनिधि मानने से इनकार कर दिया, स्वयं को खलीफा घोषित किया और अलीनाम उलिनान खिलाफत की उपाधि धारण की। खुसरो शाह हिंदू धर्म से परिवर्तित मुसलमान था, उसने पैगंबर के सेनापति की उपाधि धारण की और शत्रुओं के विरोध विरुद्ध इस्लाम का शत्रु और इस्लाम खतरे में है के नारे लगाए। इनको मारने के बाद कौन आ गए, ये आ गए मुबारक शाह खिलजी, ठीक है। और ये जो मुबारक शाह खिलजी हैं इन्हीं के बारे में अब हम लोग बात करते हुए चलेंगे और गयासुद्दीन तुगलक यहाँ पर आ जाएंगे। तो अब ये तुगलक डायनेस्टी होगी, ये हम पढ़ेंगे अगले लेक्चर में। तब तक के लिए God bless you all, take care.